है अब सब्सक्राइब कि अपनी यूट्यूब चैनल पर आज आपके पर यहां पर मॉप्टेस्ट तुर्भ करने वाले हम यहां पर देखने वाले हैं कहिना कहीं HPG के आपका फिर ठीक है तो जितने भी आपके पास हिमाचल प्रदेश पुब्लिक सर्विस कमिशन के और से एक्जाम किया जाते हैं उसके आपके यह त्यार किया गया था और कहीं जो है बहतर रहेंगा ठीक है तो यहां पर इंटरेक्शन आपका बना रहेंग तो उसकर कि आपको यहां पर देख लिजए सकीन का सबसे पंस्विचाइल आप के पास प्रशियल थैदयान हिमाचल परदेश के किस चिले में आपके पर Deskdraw किशन के दीए फिन्घाटी राष्टी उध्यान आपके पास अपके एप्यूद्वीज esc accent उपर सेटिन की लिए एक बार सेटिंग सही कर लेते हैं फिर आपके समस्यां यहाँ रहे हो आपके हो घ्याँ ठीक हो गया तो पहला के पास पिन घाठीं प्रदीश किस चले में देखने को मिलता है right answer कि अगर बात करू तो यहां पर low light पास पास इंदर यहां पे राइट हो जाना था option फर्स्स वह बिल्कुल यहां पर आपके पास ठीक है option फर्स्स आपके पास यहां पे राइट रहने वाला है ठीक है यह कुछ setting का आपका दिक्कत है थोड़ा सा तो online क्योंकि यह test आपके चल रहा है तो online आपको इसको provide कवा रहा हूं उस करके थोड़ी सी दिक्कत है जूम करके दिक्कत है बाकी वैसे तो कोई दिक्कत नहीं अगर ऐसे आपकी नहीं करना हो तो option first अगर आप देखे तो आपके पास विहंग बनी पाल और fourth आपके पास जगत सिंग तो कुलू राजिय किस्त आपना आपके पास इन में से किसने की थी तो आपके पास जो right answer हो जाएगा आप अपने को लगा सकते हैं सही आपको लगेगा तो आप अपने मार्क्स इसमें एड करते रहे ना हाला कि यह online टेस्ट है तो अगर आप online इसको देती तो फिर तो आपके automatic यहां पर score आ जाना था लेकिन अब आपको मैं YouTube पर प्रवाइड कर रहा हूं तो यहां पे इस तरह से आपको प्रवाइड कर रहा हूं कि आप इसको जाकर खुद अपने जो है एक copy मिया चुचु आर वेद संग कहां रुएडता को कि अ धीताथे थोड़े से typing मिस्ट यहां पर है मियोचु आर वेद जो सूरत सिंग है legislature कि रखर आपके पूछा लागा है कि म Awesome Musik Mixed बंदी थे option first right आपके पास हो जाना था अगला प्रिशन आपके पास है भारत की किस गवर्नर जेनरल ने 1871 में हमाजर प्रदेश की यातरा की थी तो अगर इस पीजी का पढ़ते हो तो जायर सी बात लिए गवर्नर जनरल भारत के पर करू अगर डायर्य को ऐसे option में नहीं आता है तो जायर सी बात है कि कि गवर्न जनरल तो 1871 की जब भी बात की जाती है तो 1872 के बीच आपके करिशी वाग की स्थापना देखने को मिलती है जन्गर्णा आपके पास पहली जो अनियमित थी हाला कि नियमित तोर पे तो नहीं कह सकते हैं लेकिन पहली बार जन्गर्णा की शुरुयात लोड मेयो के समय देखने को मिलती है 1872 में तो उस हिसाब से आप देख लेंगे थे हाँ पर लोड मेयो आपके पास option first दिया था तो सब्सक्राइब इसको आप निगलेक्ट करके निकाल सकते थे कि लोड में आपके पास 1871 के आसपास थे क्योंकि 70-2 में क्रिश्यवाकिस्त अपना उनके द्वारा की गई साथ में आपके जो है हमने बात कर लेंगे जो आपके पास उनके समय जो जन्गर्णा है पहली जन्ग पास के यह वेक्ति है तो मतलब की ऐटीन फिप्टी एट के बाद एक जो दिनियम आया उस से बनाएंगे तो यहां पर आपके पास मिंटों क्या होने थे वारत के वह उस्रें यहां पर होने थे गवर्नेश जनल तो आपके यहां पर प्रशन पूछा किया था भारत कि किस गव गवर्नेश जनल थे और 1833 के एक्ट के बाद आपके जो है इनको जो पहले भारत के गवर्नेश जनल थे उनको भारत के वह उस्रें आपके बनाया गया था पहले जो बंगाल के गवर्नेश जनल थे बंगाल की गवर्नेश जनल को भारत के गवर्नेश जनल आपके बनाया गय यह तो सभी को पता होगा अगर आप HPGK कर रहें तो निसंदे आपके पास HPGK यानि की option भी आपके पास right हो जाना था तो यहां पर बात की जाए तांबो मठकी तो आपके पास प्रिशन यह भी पूछ जाता है कि इमाचल परदेश का जो है अजनता किसे कहा जाता है इस तरह के प्रिशन आप से बनते हैं तांबो मठकी में कहा हैं होमवर का question है comment section में comment किजिएगा जरा कितने आपके पास serious student यहां पर है comment section में comment करने वारे अगरा question देख लेते हैं ज्यादा समय आपका वेर्थ नहीं करेंगे क्योंकि समय का में पास भी आजकल अबहाओ ज्यादा है लाहुल स्पीती में बोध धरम किसने फैलाया था तो बोध धरम को फैलाने का जो काम है अगर आप देखिए तो आपके पास अशोक जो है अशोक लेकिन आपके पास अप्शिन बी यहां पर राइट हो जाएगा तो लाउल स्पीती में बोध धरम को किसने फैलाया था तो आपके पास पदम संभाव द्वार थोड़ा से टाइपिंग मिस्ट्री किसमें टाइपिंग का रहता है थोड़ा बहुत इतना तो अबहुत इतना रविंदानाटेग और इंपॉर्टेंट है क्यों इंपॉर्टेंट है 1911 में पहली बार भारत का जो राष्ट्री गान है यह रविंदानाटेग और दार आपके लिखा गया था तो यह कई बार आपसे पूछा जाता है तो गीता अंजली में प्रकाशिक भी आपके हुआ थ हिमाचल प्रदेश में तो यह आपके पास डलहोजी था अगर आप डलहोजी लगाते ओके माप कीजिए गलती से मैंने प्रेस इसको कर दिया है लेकिन कोई बात लिए तो डलहोजी आपके पास यहां पर राइट होना था अब सभी को प्रेस करना पड़ेगा यह भी समस्या है काला टॉब और में बात किरें तो आपके पहां पर देखने को मिलता है कि जब भी बात की जाएगी यह देखने को मिलता है तो he पहले गवर्नर जनरल आपके पास कौन थे जो कि शिंबला आपके पास घूमने आये थे यह प्रिशन आपके पास बहुत बार एक्जाम में पूछा जाता है तो आपके पास ऐसे कौन से गवर्नर जनरल थे जो कि आपके पास शिंबला घूमने आये थे यहां पर प्रिशन यह भी पूछा जाता है कि शिम्ला आने वाले पहले अंग्रेज अधिकारी कौन थे तो दोनों एकी बात है लॉड एम हस्ट की बात करते हैं ऑप्शन डी बिल्कुल आपके पास राइट है मेयो का आपके गरम बात करें तो मेयों आपके पास क्या थे पाके डलो जी की बात की जाए डलो जी बारत के गवर्नर जनरल थे एटिन फिप्टी फूर की बात है तो 1858 से पहले और 1833 के बीच में जितने भी आपके पास आशक होगे ब्रीडिश अधिकारी जितने भी होगे वो सब ही आपके पास यहां पर क्या देखने को मिलेगे बारत के वोईसरे आपके पास देखने को मिलते हैं ठीक है बाकी आगे चलेंगे चंदरा और भागा किस नदी पर आपके जाकर मलती है या किस स्तान पर यह चंदरा भागा और जो दो नदिया है जो कि एक चंदरा गाटी से आती है दूसरी भागा गाटी से कहां कि आपके पास यह लाहोल की आपके पास नदिया हैं, तो अगर आप लाहोल स्पीती से हैं, तो डेफिनेटल आपको ये पता होगा, तो लाहोल की दोनों नदिया हैं, चंदरा गाटी और भागा गाटी से दो नदिया निकल दिया, चंदरा और भागा, ये कहां पे जाकर मिलती हैं, तो एक जग आगया है चिनाव का कई बार पुराणिक नाम आप से पूछ़े जाता है तो यहां पर तांडी जो यह स्तान है को अंतेष्टी फ्तान भी आपके माना जाता है पांडो की पत्नी थी द्रोप्ती, जब आपके वो सवर्ग के लिए जा रहे थे तो उन्होंने अपने प्राणध प्राण त्याग दिये थे, तो द्रोप्ठी का अंतेश्टी इस्तान आपके इसको कहा जाता है. option first यहां पर right up का हो जाना था आगे चलेंगे आपके पास मिंजर मेला कहां लगता है तो सभी को पता है चमबा का मिंजर मेला बहुत जादा famous है और यह प्रिशन आपके लिए इसलिए मैं लेकर आया हूँ क्योंकि जो हिमाचल परदेश के पांच जो अंतराष्टिय स्तर के आपके पास फेर हैं अंतराष्टिय स्तर के जो मेले हैं उनसे प्रिशन बनते हैं जैसे कि आपके पास चमबा का मिंजर मेला हो गया रामपूर का लवी मेला हो गया आपके पास कुलू का दशेहरा आपके पास पांच मेलों से कईबर प्रिशन पोछे जाते हैं तो यहां पर बाकिस्तानिये मेले भी जैसे की शिमला के इंदर सिप्पी मेला लगता है इस तरह से लाहुलस्पी और किनोर के इंदर अगर हम बात करूओ फुलेच एक उत्सो जो है नवर्ष का जो मिला जा तो उसमें मेले जैसा महुर्ण आपके पास देखने को मिलता है तो यहां पर यह वाले प्रिशन भी आपके पास जो भी आपके पास दिया है यहां पर ठीक है तो राय सिंग आपके पास किस के आपके पास देखने को मिलते हैं तो यह देखने को मिलते हैं हिमाचल प्रदेश की रितेश चुर आपके राज्य के सस्तापा आपके पास राय सिंग देखने को मिलते हैं अब पूरो चंद कहां क के थे करम परकाश कहा थे दूनी चंद कहां के थे यह आपने एक बार गोत्रू जूर कर लेना क्योंकि इंपॉर्टन फेक्ट आपके पास जो है वह कुछ ऐसे रहेंगे कि आपको खुद ही देखने पड़ेंगे सारे चीजे में आपको पॉसिबल नहीं है बताना लेकिन केलूरी लेंगविज बिलासपूर है तो बिलासपूर भी समसकते हैं आपको कोई दिक्तनी अगर आपको लगता है केलूर यासत आपको नहीं पता है तो एट परजेंट आपके पास ही बिलासपूर है वीरचंद ने इसके सापना की थी तो ऑप्शन यहां पर जो आपके पास कौन थे तो आपके स्कीन पर देखें तो काशी राम है बागमर सुध है चोदरी शीर जंग है और उप्शन दिया आपके पास होगा उप्शन जो पास यहां पर राइट हो जाएगा बाकि निसंदे आप खुद भी लगा रहे हैं तो आपको बहुत अच्छी ब आपके पास कुलो मनाले के अंदर आपके पास देखने को मिलता है मलाना वाले क्षित्र में तो यहां पर बारा वर्षपात आपके मना जाता है तो आप्शन यहां पर बी जो दिया है विल्कुल आपके पास राइट होगा प्रिशन आपके पास गसोता मेला आपके पास कहा में आपके पास देखने को मिलता है ऐसे प्रिशन आपका बन सकता है निसन दे तो यहां पे आपके पास जो राइट होगा गसोता मिल आपके पास कहां पे देखने को मिलता है तो यह जो देखने को मिलेगा यह मिलेगा ऑफशन अगर आपके पास भी आपने लगाया था तो ब हिमाचल परदेश की सबसे चोटी वाइड लाइब सेंचुरी आप से पूची गई है एच वी में आपके पास कौन सा ऐसा वन्य जी अभ्यारन है जो कि सबसे छोटा है किसी साफ से पूचा गया है वर्क शेतरपल के इसाफ से आप पे पूचा गया है तो यह पर शिल्ली है त आपके पास किस डिस्टिक में बढ़ता है तो डिस्टिक सोलन के अंदर आपके पास शिल्ली ये एक स्तान है जो कि सबसे चोटा वन्य जी अभ्यारन आपके पास देखने को मिलेगा हिमाचल प्रदेश में IIT कहां है तो हिमाचल प्रदेश में IIT कहां है हिमाचल प्रदेश में जो भारतिय प्रद्योगी कि सनस्तार IIT मंडी में है जिस किस्ता आपके पास कप की गई थी 2009 में की गई थी तो ऑप्शन अगर आप यहां पे देखे तो भी आपके पास यहां पर राइट हो जाना था अगला प्रशन आपके पास किन पर दिया है नारगू सेंचरी आपके पास किस जीले में है तो आपके पास नारगू सेंचरी आपके पास दिये गए मंडी है शिमला है कांगडा है बिलासपूर है तो इसके एकोर्डिंग आप यहां पर अंसर कर सकते है नारगू सेंचरी आप के पास हिमाचल परदेश के किस जिले में आपके पास देखने को मिलती है राइट एंसर के अगर हम बात करें तो डिस्टिक मंडी आपके पास यहां पर राइट हो जाएगा तो ऑप्शन फर्स्ट यहां पर आपके पास राइट हो जाता है ठीक है तो ऑप्शन फर्स्ट आप की देखने को मिलते हैं थोड़ा सा सेटिंग का ईश्य कोई बात नी नेक्स ताइम इसको मैं पहले चेक कर लोगा कि क्या दिक्कत यहां पर एंपर कहीं और क्लिक करنا चाहरा हूं यह कहीं और आपके कलिक हो रहा है कोई बात नहीं तो यहां पर कि कब आपके देखने को मिलता है यह मंडी आंदोलन इसलिए लिखा गया है ताकि आपको जो है कई बार examiner जो question आपके पास कई बार confuse करने की कोशिश करता है तो उस करके आपके यह लिखा गया है तो 1909-1910 के आसपास यहाँ पे मंडी ऑंदोलन देखने को मलता है 1912 के असपास मंडी शड़ proportion पास देखने को मलता है तो यह दो अलग अलत फेक्ट के पास है तो यह दोाजर आनको सभी को सेमी आपके लिए जाता है तो यह मंडी शड़ आतर भी आपस पूचा जाता है कि कौन इसमें शामिल थी, किस एक ने नेतित्यों किया था, तो खेड़-गड़ी का संबंद ये इसी संबंदी थे, तो इसके बारे में भी आपके पास और इंपोर्टन फेक्ट है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, जग्गा अंदोलन आपके पास, एक्चुल आपके पास बिल्कुल राइट था, रामपूर बुशियर के लोगों ने 1859 में विद्रो किया, तो आपके पास किस के खिलाप किया था, रामपूर बुशियर में जो आपके पास 1859 में एक रिवॉर्ट देखने को मिला, किस के खिलाप आपके देखने को मिला, क्या बेगार प्रता के विरोध में था यह जमीदारी प्रता के विरोध में ब्रश्टर चार विरोध या फिर गो हत्या तो option आपके पास यहां पर दिये गे हैं रामपूर के लोगो द्वारा जी यह विद्रो आपके किया गया था यह किया गया था आपके बेगार प्रता के विरोध में त तो यह important है, कोई बात नहीं, next question पर चलते हैं, अगला question आपके पास है, Monday state association किस्तापना आपके किस्ने की, Monday state association किस्तापना, option first आपके पास है, Swami, पूर्णाचन, option second है आपके पास, लाला हर्दियाल, option third है आपके पास, लाला राज़ पूर्णाचन, option fourth है आपके पास, सुभाज चंदर बोस, तो Monday association लाला हर्दियाल यहाँ पे संबन्दी थे, तो यह आपको थोड़ा सा याद रखना है, option जो यहाँ पे आपके पास, मापकी जिगा, लाला हर्दियाल नहीं होगा, यह आपके पास, स्वामी पूर्णा देंद, आपके पास यहाँ पे, मंडी स्टेट association से संबन्दी थे, लाला हर्दियाल का जो संबन्द है, वो किस संबन्द थे, यह आपके पास, गदर पार्टी से संबन्दी था, इनका संबन्द, तो यह आपने थोड़ा सा याद रखना, यहाँ पे मंडी शुरेंटर से भी इनका कुछ एक लिंक था, तो उसको भी एक बार क्रॉस चेक आपने जरूर कर लेना है, अगला प्रिशन आपके पास क्या है, प्रिशन आपके पास किन पे दिया गया है, कि आपके पास हिमाचल परदेश में प्रथम आपके पास जो चुनाव देखने को मिले, यह आपके पास कब करवाएगी थे, तो हिमाचल प्रदेश में प्रथम बार जो चुनाव आपके कब हुआ यह प्रेशन आपके पास कई बार एक्जाम में देखने को मलता है बहुत से confusion है कई को लगता है आपके पास 1951 है कई को लगता है 1952 इसका एक में लोजीक आपको बताता हूं कि आपके पास इसमें 1951 होगा क्यों होगा क्योंकि 1991 में के start आपके हुए थे ठीक है हाला कि जो complete आपके पास 1952 में हुए थे यह आपके पास बारत की अगर राइट अंसर हो जाएगा कौन 1953 में हिमाचल प्रदीश के पंजाब के साथ विले के पक्षमें नहीं था ऑप्षिन आपके पास है जस्टिस फजल अली के एम पनिकर H.N. Kunjuru और इनमें से कोई ने तो 1953 के अगर मैं बात करूँ तो 1953 में आपने क्या देखा कि आपके पास जो पुनर गठन का जो मांग उठ रही थी तो यहां पे 1953 में एक आयोग आपके गटित किया गया था और इस आयोग की अगर मैं बात करूँ तो इस आयोग द्वारा रिकम आयोग आपके गटित किया था पुनर गठन आयोग 1966 में आपने देखा होगा कि बहुत से आपके पास ऐसी जो सीमा है जो कि आपके पास पंजाब से उनको जो है हिमाचल प्रदेश में बढ़ाया गया जिसके बाद हिमाचल प्रदेश के खेदर पल भी आपके बढ़ जाता है पहले हिमाचल प्रदेश का इतना क्षेतर पल नहीं था लेकिन बाद में 1966 में पंजाब के जो पाड़ी क्षेतर थे उसको हिमाचल प्रदेश में आपके मिलाया गया यह फजल अलिक यह दक्षता में आपके पास आयोग आपके पास जो देखने को मिलता है यह एक प्रेशन 27 का आपकी पास option जो भी दिया था यह आपकी पास यहाँ पर बिल्कुल ठीक हो जाना था अगला प्रेशन आपकी पास क्या है कांगडा जीले का निर्माण निमन में से किसने करवाया था तो क्रबाद करू तो इसका बात करूत इसका निर्माण आपके सुशर तोड़ी सी समस्या है इसमें कोई दिक्त नहीं क्या कर सकते हैं क्विशनबर टुनीयट आपका हो गया है राइट हो गया है काकिनマऌट टूंटि ने है मंडी में तो मंडी या फिर आपके पास सुकेत यह कई बार इसमें उल्जन आपके रहती हैं तो जब भी वीर सेन की बात आएगी तो वीर सेन जो आपके पास संस्तापक थी कहां कि थी आपके पास सुकेत के लिए आपके पास फॉस्ट राइट है अब मंडी जो आपके पास ह मंडी की स्थापना किस ने की लिए मंडी शहर अलग है यह आपने बिताना कि मंदी राज्ञे कौन था अलग पृष्णे या भिप बन जाता है इते हैं आधू कि चलेंगे अगरा प्र स्था आपके पास देखने को मलता है अम़तर ऐ चंबा की राणी की याद में कौन से मेले का आयजित चंबा की जो राणी है देखें चंबा रियासत किस्त आपना किसने की थी एक पूर्शन ये बनेगा ठीक है option ही आपके पास यहां से चले गया है है पहला अप्चन है नॹना दैवी आपके पास सेकीर सुही athाड़ है आपके पास लवी मिला और स्वर्थ है आपके पास सर्वाल स्वॉ्वादक्रों तो चंबा की राणि कीया याद में जो मिला आपके आये जित किया जाता था वह आप पॉर्टेंड है सुही मेरी आपके पास काहений संभन्दी थे तो अगला प्राशन आपको का हिमाचिल प्रदेशों कि फिए का संभान प्रडेश का सब्सक्राइड की है होगा, मन्डि भी नहीं होगा, हिंडूर भी आपके पास नहीं होगा, तर disappears यह सबसे पुरानी है तो यह आपके पास important fact है सबसे पुरानी हिमाचल प्रदेश की कौन सी रियास थे त्रीगत रियासित आपके पास देखने को मिलती है हिमाचल प्रदेश के आचारे राजध शमवर का ऐसे अनेख बार यह दिवा था तो इसका बहुत बार व inbox मिलता है तो यह को आपके पास राजध शमवैर किसके बीच युद देखने को मिलता है यह देवदास ू कि आपके पास देखने को मिलता है अगला प्रशने आपके पास है रानी का ताल जिसका आज भी महत्तो है किस रियास्त के भाग रहे तो रानी के ताल की जब भी बात की जाए कि ये रानी का ताल आपके पास डिस्टिक सिर्मोर के अंदर देखने को मिलता है और सिर्मोर में आपके पास ये कहां देखन डलौ जी हिमाचल प्रदेश में विले से पुर्व किसका लोजी आपके परश कहाँ पर देखने को मलता है। current press जाना पूचा गया है क्या होशियार पूर का भागता गुरॉदासपूर का फिर आपके पास फिरोचपूर का ता अगर इसकी में right answer की में बात करूँ तो यहाँ पे आपकी पास option जो D दिया है गुरदासपूर यह आपकी पास यहाँ पे right हो जाना था option D नौरपूर का प्राची नाम क्या था तो देख यह प्राची नाम आपसे बहुत बार पूछी जाते हैं नौरपूर का प्राची नाम इनमें से क्या था नरेटी था शापूर था नियाएपूर था या धमेरी था धमेरी option जो D है यह आपकी पास यहाँ पे right हो जाएगा तो नौरपूर का प्राची नाम आपकी पास धमेरी देखने को मिलता है हिमाचल परदेश पुलीस प्रश्यक्शन के अंदर कहां पर है तो यह आपकी पास देखने को मलता है हिमाचल परदेश के ड्रो में ऑफशन जो बी अगर आपको लगता है कि सही है तो बिल्कुल आपकी पास यहाँ पी राइट ही हो जाएगा 37 की बात करते है हिमाचल परदेश के वर्तमान विदानसभा भवन का निर्मान आपकी पास किस वर्श में हुआ था बहुत जादा तो ये बहुत बात परशन आपके पास बनता है तो यह आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए यहाँ पर option आपके पास चिरनजी लाल वर्मा आपके पास है अमरित कोरकी बात की जाए तो यह आपके पास इन्होंने जो क्या किया था हिमाचल प्रदेश को represent तो किया था लेकिन जो है किसके स्वास्त्य मंत्री के रूप में कमेंट स्क्षिशन में कमेंट कर देने हिमाचल प्रदेश में पहला पंचा marble या ती राज अधिनियम आपके पास कभ पारित किया गया यह था हिमाचल πरदेश के यह आपके पास question उपे नीचे हो गया यह थोड़ा सा आपके पास में जो स्वास्ते मंत्री बनने वारी थी हिमाचल संग का संबन्ध था इस कारणी इंपोर्टेंट आपके पास है अगला प्रिशन आपके पास देख लेंगे आपके हमने कर लिया था कोशन नंबर फोटी अगर आप देखे तो हिमाचल प्रदेश के जो पुराने सचिवाले का जो नाम है बहुत बार एक्जाम में पूछे जाता है कि हिमाचल प्रदेश का पुराना सचिवाले भवन है वह आपके पास कहा है बर्नी स्कोर्ट में अलर्सी भवन में आपके पास देखने को मिलता है तो हिमाचल प्रदेश का जो पुराना भवन है वह देखने को मिला LRC भवन के अंदर LRC जो बिल्डिंग है आपके पास उसके अंदर यहां पर देखने को मलता है Question number 41 Mandi का जो हिमाचल प्रदीश में विले किस वर्ष किया गया तो यहां से भी प्रिशन आपके पास एक्जाम में देखने को मलते है तो किस वर्ष आपके मंडी को जो आपके पास यहां पर विले आपके पास देखने को मलता है Option आपके पास दिया गया Option 1 अगर आप देखे तो 1 आपके पास Option दिया गया है 1 मही 1947 Option 2 आपके पास दिया गया है 1 मही 1948 Option 3 आपके पास दिया है 1 मही 1949 और option जो आपके पास D दिया है 1st मही 1950 तो इसमें से आपके पास कौन सा राइट होगा 1st मही 1948 आपके पास यहां पी राइट हो जाएगा Nikoles Rorik का जो जनम है किस स्थान पर आपके पास यानि कि कौन से देश में आपके पास हुआ है तो Nikoles Rorik जो आपके पास है यह एक आर्ट गेलरी इनकी है इसकारण यह काफी ज़्यादा फेहमस है तो कहां से संबंदी थी तो यह रूस से संबंदी थी तो रूस का अगर हम बात करें तो आपके पास पूर्व सोवित संग आपके पास होगा तो रूस की यह आपके पास Nikoles Rorik है और इनको जो हिमाचल प्रदेश का रिशी भी कहा जाता है तो इंपॉर्टेंट आपके पास है एक यह आपके पास चित्र का आर्थी आठाजार चित्री नों हिमाले पे बनाया है उसकारण यह काफी ज़्यादा प्रसिद है और इसकार कांगडा शिंबला जोगिंदर नगर इनमें से आपके पास कहां पर देखने को मिलता है तो आपके पास यहां पर सेकिंड दिया था जो कि आपके पास कांगडा है वो आपके पास बिलकुल यहां पर ठीक हो जाएगा पूरों काल में परदेश की पहाड़ी बाश्या की लि करूँ तो यह आपके पास टांकरी लिपी है तो उप्शन जो सी था वो आपके पास यहां पे राइट है अगला प्रिशन आपके पास है तिप्ती धर्म गुरु दलाइलामा जो है धरम शाल आपके पास कब देखने को मिले तो यह आपके पास अदिनस चैन बोर्ड आपके पास कहां पर स्थित है या था तो आपके पास हमीपूर में था, कॉस्टिन सस्पेंड हो गया है लेकिन कोई बात नहीं, इसको आपने रहन देना किनोर प्रिथिक जिला बनने से पूर्व किस जिले का भाग था तो कई बार एक्जाब में पुछा जाता है किनोर पहले किसका भाग था तो किनोर आपके पास क्या सोलन का भाग था, सिर्मोर का था, महसू का आपके पास था तो definitely सभी को पता है, महसू का भाग आपके पास ये रहा है तो कौन सा ऐसा एक दर्रा है जो कि आपके पास लाहल गाटी को स्पीती गाटी से अलग करता है यह आपस एक्जाम में पूछा गया है तो यहाँ पे कुंजुम दर्रा आपके पास देखने को मलता है बाकी कांगला की बात की जाए बारलाचा की बात की जाए तो यह कुंजुम की बात की जाए सभी आपके लाहुल स्पीती में देखने को मिलते हैं तो यहां पर थोड़ा सा कन्फूजन हो सकता था लेकिन कुंजुम दर्राप की पास लाहुल गाटी को स्पीती गाटी से अलग करता है चोबिया दर्राप के पास किस मार्क के मद्दे देखने को मलता है तो आपको सभी को पता है चोबिया दर्राप के पास कहां पर है इमाचल परदेश के चंबा में हैं तो अप्शन अगर आप देखे तो अप्शन आपके पास इसमें जो कन्फूज करते हैं वो कौन से हैं दो के पास एक है ये आपके पास चंबा पांगी पांगी और भरमोर के देखने को मिलता आपके पास किसका हिस्साय चंबा का श्रीय का आई अंतिम प्रश्न आपके पास पिस को लक बगंग बराबर बागों में मत भाएतु नर। या व्यास नदी आपके पास देखने को मिल रही है सतलूज नदी आपके पास या फिर आपके पास गागस नदी है तो सतलूज नदी जो है दो बराबर भागों में आपके बांटती है किस चिले को बांटती है तो बिलासपुर को दो बराबर भागों में बांटने वाली जो नदी है वह कौन सी नदी आपके पास देखने को मलती है बाकी और भी करोशन ने मुगने आपको लिदिया चैनी के लिदू करवा करें ऑनको बाकी आप चाहेत यहाँ पर मिरसाथ बने रहे सकते हैं और मेरे साथ बन रहेने के लिए आप सभी का तैदल सी बहुत बहुत धन्यवार